जब भी आपको कोई हल्की फुल्की भूख लगे और टाइम कम हो, तब आप ये idlisambar एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। इस रेसिपी में आज मैं आपके लिए एकदम रुई जैसी सॉफ्ट इडली और किस तरीके से आप मात्र पाँच मिनट में घर पे पड़ी हुई सामग्री से इंस्टेंट सांभर बनाकर तैयार कर सकती हैं, इसकी फुल रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। सबसे पहले हम इसे बनाने के लिए एक कप जितनी सूजी को भिगोने के लिए रखेंगे। तो आप इडली बनाने के लिए मोटी या बारीक कैसे भी सूजी का यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक कप जितना दही। दही हो सके तो थोड़ा खट्टा यूज़ करें, क्योंकि खट्टी दही का टेस्ट ना इडली में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अभी हम इसके साथ डालेंगे इसमें एक छोटा चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक, जैसा भी आप इडली में नमक खाना पसंद करें। सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। जब भी आपके पास टाइम कम हो तब आप एक बार इस तरीके से ये idlisambar ज़रूर ट्राई करके देखें। मिक्सचर हल्का सा थिक लग रहा है तो मैं इसमें आधा कप जितना पानी और डाल दूँगी और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी डालना ज़रूरी है, अदरवाइज़ सूजी जो है वो अच्छे से फूलेगी नहीं, जिसकी वजह से हमारे जो इडली का रिज़ल्ट है वो बाद में उतना ज़्यादा अच्छा नहीं आएगा। तो बस अच्छे से मिक्स कर लें जब तक कि इसमें लम्ब्स ना रहें। पूरी सूजी को अच्छे से मिक्स करने के बाद इस सूजी को कम से कम हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक हमारी सूजी रेस्ट कर रही है, इतने टाइम में हम सांभर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सांभर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप जितनी तुअर दाल को पाँच मिनट पहले भिगोने के लिए रख दिया था। भिगोना टोटली ऑप्शनल है, आप डायरेक्ट भी इसे बना सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर यहाँ मैंने एक प्रेशर कुकर रखा है। इसमें डालेंगे हम दो बड़े चम्मच जितना ऑयल। ऑयल को पहले अच्छा गर्म होने देंगे। अभी हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जितनी राई। साथ ही हम इस डालेंगे इसमें आठ से दस मीठे नीम के पत्ते, अगर हैं तो आपके पास डालें, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। और हम इसमें डालेंगे दो साबुत लाल मिर्च जिसे मैंने तोड़कर यूज़ किया है, एक पिंच हींग जिसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है सांभर में, एक चम्मच डालेंगे हम इसमें बारीक कुटा हुआ अदरक, आधे चम्मच डालेंगे हम इसमें सौंफ। सौंफ ज़रूर डालें अगर है तो, इससे सांभर का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। सभी चीज़ों को डालकर इसे एकदम धीमी आंच पर भुनने देंगे। मसाला हल्का सा भुन चुका है तो बस अब हम इसमें डालेंगे एक महीन कटा हुआ प्याज। प्याज को भी इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे और प्याज को हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे।
तो अभी हमारी प्याज भी अच्छे से भुनकर तैयार है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जितना नमक, आधा छोटे चम्मच जितना हल्दी पाउडर, आधा छोटे चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच जितना हम इसमें डालेंगे सांबर मसाला। आप सांबर मसाला इजीली घर पर भी बना सकते हैं। अगर आप उसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएँ। मसाले जो हैं वो इसमें जले ना, इसके लिए हम इसमें दो से तीन चम्मच जितना पानी डाल देंगे। इससे हमारे टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे और साथ ही मसाला भी जलेगा नहीं। डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे इसे और टमाटर को हल्का सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। तो यहाँ हमारा टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस इस स्टेज पर हमने जो दाल भिगोने रखी थी, पूरी दाल को इसमें डाल देंगे। दाल को आप पहले दो से तीन बार साफ़ पानी से अच्छे से धो लें। दाल को भी मसालों के साथ मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इसमें अपने पसंद की कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। मैं बिना सब्ज़ी के इंस्टेंट बना रही हूँ ताकि जब भी आपके घर पर कुछ ना हो, आप ये Idli Sambar आसानी से बना सकते हैं। तो बस दाल को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। अभी हम इसमें ऐड करेंगे लगभग दो कप जितना पानी। सादा पानी अभी हमें नहीं डालना है, बस अभी हम जितने पानी में दाल पक जाएगी उतना डालेंगे इसमें। प्रेशर कुकर के ढक्कन को लगा देंगे और अब हम इसमें कम से कम तीन से चार विसल आने तक पकने देंगे। अगर आप इसे धीमी आंच पर पका रहे हैं तो तीन विसल लगाएँ, अगर आप तेज़ आंच पर पका रहे हैं तो आप इसमें पाँच विसल तक पकने दें। पाँच विसल आने के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और रूम टेम्परेचर पर इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब तक सांबर का मसाला ठंडा हो रहा है तब तक हम यहाँ पर इडली का स्टैंड तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले इस ट्रे को ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे जिससे इसमें इडलियाँ चिपकेंगी नहीं। साथ ही हम अपने स्टीमर को भी तैयार करेंगे। तो स्टीमर में डालेंगे लगभग दो कप जितना पानी। पानी आप थोड़ा ज़्यादा ही डालें ताकि इडलियाँ पकते समय पानी इसमें ख़त्म नहीं होगा। कवर कर देंगे और पानी में एक उबाल आने देंगे। जब तक यहाँ हमारा स्टीमर तैयार हो रहा है तब तक हम इडली के बैटर को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ हमारा बैटर भी 10 मिनट में अच्छे से फूल का सेट हो गया है। आप देख सकते हैं पहले के कंपैरिजन में इसमें सूजी काफ़ी सॉफ्ट लग रही है। मिक्सचर हल्का सा थिक है तो मैं इसमें दो चम्मच जितना पानी डालूँगी। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको बैटर एकदम परफेक्ट लगे तो आप ना यूज़ करें। डालकर हल्का सा मिक्स करेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी हल्की थिक ही होनी चाहिए, ज़्यादा पतला आपको सूजी के बैटर को नहीं करना है। अभी हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जितना फ्रूट सॉल्ट यानी कि इनो। इनो से हमारी जो इडली है वो बहुत ही अच्छे से फूलती हैं। इनो डालने के बाद हम इसे एक डायरेक्शन में अच्छे से मिलाते जाएँगे। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप इसकी जगह आधा चम्मच मीठा सोडा भी यूज़ कर सकते हैं। उससे भी इडली उतनी ही सॉफ्ट बनती हैं और बहुत ही अच्छे से फूलती हैं। तो बस अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि पूरा जो सूजी का बैटर है वो फूल ना जाए।
बैटर को हमेशा एक डायरेक्शन में ही मिक्स करें, अदरवाइज़ रिज़ल्ट अच्छा नहीं आएगा। अभी हम इसमें से थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और इसे अपने इडली के सांचों में डालेंगे। ज़्यादा ऊपर तक ना भरें, अदरवाइज़ जब इडलियाँ फूलेंगी तो ये सांचे से बाहर आने लगेंगे। बैटर को मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे और अब हम इसे जल्दी से कुक होने के लिए रखेंगे। तो हमारा स्टीमर भी तैयार है, तो बस इसे स्टीमर में रख देते हैं और इन इडलियों को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। जब तक इडलियाँ तैयार हो रही हैं तब तक हम अपने सांभर को भी चेक कर लेते हैं। तो अभी हमारा कुकर भी अच्छे से ठंडा हो गया है, तो बस इसे खोल कर चेक करेंगे। आप देख सकते हैं हमारी दाल अच्छी सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसे किसी भी मैशर या मथनी की सहायता से अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे दाल जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएगी। अभी हम इसमें डालेंगे लगभग तीन से चार कप जितना पानी। अगर आपको सांभर की थिकनेस कम पसंद है तो आप पानी कम डालें, ये आप पर डिपेंड करता है, आप जैसा भी सांभर खाना चाहें। डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इस सांभर को कम से कम दो से तीन मिनट के लिए तेज़ आंच पर पकने देंगे। अगर आप चाहें तो इसमें प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा दें और इसमें दो से तीन सीटियाँ और आने दें। इससे सांभर जो है वो और भी जल्दी पककर तैयार होता है और रिज़ल्ट अच्छा आता है। सांभर में अच्छी खटास के लिए हम इसमें यहाँ पे यूज़ करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना ये नींबू का सत्र। मैं यहाँ पर इमली नहीं यूज़ कर रही हूँ, इससे नींबू का सत्र यूज़ करूँगी, जिससे इसमें अच्छा खट्टा टेस्ट आएगा। और इस खट्टे टेस्ट को बैलेंस करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। गुड़ से इसमें मिठास बिल्कुल नहीं आएगी, बस इसमें खट्टे मीठे के टेस्ट को अच्छे से बैलेंस करेगा। तो मैंने आपको एकदम सिंपल तरीके से बताया है, जिससे आपके घर पर कुछ भी ना हो तो आप इजीली इसे बना सकते हैं। नींबू का सत्र आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। नॉर्मली गोलगप्पे वाले अपने पानी को खट्टा करने के लिए इसी का यूज़ करते हैं। तो बस सांभर को अच्छे से पकने देंगे दो से तीन मिनट के लिए और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। तो जैसा मैंने आपको बताया, आप चाहें तो इसे खोल कर पकाएं, अदरवाइज़ आप प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसमें दो सीटियाँ लगा लें, जिससे आपका जो काम है वो और भी इजी हो जाएगा और सांभर जल्दी पककर तैयार होगा। तो जब तक हमारा यहाँ पर सांभर पककर तैयार हो रहा है तब तक हम अपनी इडली को भी चेक कर लेते हैं। तो इडली को पकते हुए भी यहाँ दस मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इडलियाँ अच्छे से पककर तैयार हो गई हैं। अगर आपको ऐसे समझ ना आए तो आप इसमें कोई भी टूथपिक या चाकू डालकर चेक कर सकते हैं। अगर वो क्लीन आ रहा है यानी इडली से अच्छे से पक चुकी हैं। इडली को निकाल कर इसे पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसे डिमोल्ड करेंगे, जिससे इडलियाँ जो हैं वो स्टैंड में चिपकती नहीं हैं।
तो बस हमारी एकदम परफेक्ट इडलियाँ बनकर तैयार हैं और यहाँ हमारा गर्मा गर्म सांभर भी बनकर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी कितनी ज़्यादा परफेक्ट लग रही है सांभर की। देखकर लग ही नहीं रहा है कि इसे हमने झटपट बनाया है और इसे मार्केट से नहीं लाए हैं। तो बस अभी हम इस सांभर को गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसे इडली के साथ, अदरवाइज़ आप ऐसे भी इसे एंजॉय कर सकती हैं। ऐसे भी सांभर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो हमारी इडली भी बनकर तैयार है। इडलियों के साथ सर्व करेंगे अपने स्वादिष्ट गरम गरम सांभर को। तो आज की मेरी सिंपल सी रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएँ। तो जिस किसी को भी इडली सांभर खाना पसंद है तो आपको वेट करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो एक बार फिर से मिलेंगे हम इसी तरीके की एक और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।